ओम सिरी गने सायनम दोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दस मार्च रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप ल दोस्तों घर परिवार में आज कोई सुब कार्य संपन होनी की संभावना बन रही है परिवार में आज उत्सव का माहौल हो सकता है संतान पक्ष को लेकर आज आपकी चिंताएं दूर हो सकती हैं तथा आपको किसी प्रिकार का कोई सेहो भी प्राप्त होनी की आज संभावन अच्छी बन सकती है ऐसे में सोची समझी रणनीती के तहद कारे करें जिससे घर में आपका कद बढ़ सके दोस्तों साति साथ आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसलिए अपने कारे पर पूरी तरह से आज ध्यान केंद्रित रखें कहीं पुंजी निवेस करना दोस्तों आज आपके सभी काम आशानी से संपन होने से मन में प्रसंता और ताजगी बनी रहेगी अचानक से कोई आर्थिक समस्या हल होने से अपने आपको तनाव मुक्त आज आप महसूस करेंगे इस समय ग्रह इस्तिती आपके व्यक्तित्व को प्रभाव साली बना रही है घर तता समाज में आपको अपनी योगता द्वारा मान सम्मान प्राप्थ होगा धर्मिक वे आध् आपमिक छेत्र में आपका आज विसेस रुजहन रहेगा इनकी वज़े से आपकी सोच अधिक शकारातमक और संतुलित रहेगी दोस्तों साती साथ दूसरों की सलाह की अपेक्षा अपनी योगता और छमता पर अधिक विस्वास करें दोस्तों आज का दिन आपके सपने और मह पहत्व कांचाओं को पूरा करने का है पूरे मनयोग से अपने कार्यों के पृति आज आप समर्पित रहें साथ शाथ प्रॉपर्टी से संबंदित रुके हुए आज कार्ये आपके पूरे होंगे इसलिए अपना ध्यान इन पर केंद्रित रखें पैसे संबंदित विवाद उत्पन होने की संभावना बन रही है किसी अन्य व्यक्ति की वज़े से घर में आज तनाव का माहुल हो सकता है धन अचल संपत्ति को ले करके विवाद उत्पन होने की भी संभावना बन सकती है यदा कदा उतार चड़ाव उत्पन होने की भी संभावना होती है तो उससे भी आज आप दूर रहने का प्रियास करें आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो कभी कभी आलस की वज़े से आपके कारों में रुकाबट आ सकती है ध्यान रखें कि थोड़ी सी लापरवाई आपको अपने लक्षे से भटका देगी किसी प्रिकार की दूविदा की इस्तिती में किसी अनुभवी वेक्ति की सला आपके लिए फाइदेबंद रहेंगी दोस्तो साथ साथ आपको एक बात का विसे सुरूप से यह भी धियान रखना है कि कई बार कठोर वानी से अक्सर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन हो जाती है इसलिए अपनी बोलचाल का लहजा नरम रखें काम की अधिक्ता का भी प्रभाव आपकी सेहत पर पड़ सकता है इसलिए लगातार आराम भी लेते रहें दोस्तो ईगो और अति आत्म विश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है इन पर आप काबू बना कर रखें क्योंकि इस वज़े से कुछ लोगों के साथ संबंद आज आपके खराब हो सकते हैं फौन और मित्रों के साथ अपना समय व्यर्थ ना करें साथ साथ किसी बाहरी व्यक्ती के हस्त सेप की वज़े से कुछ तनाव उत्पन हो सकता है और घर के बड़े बुजर्गों का अपमान होने की भी आशंका है साथ साथ आज खर्चों की भी अधिक्ता के कारण बजट भी गड़बडा सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तों पती पतनी के आपस में मधूर संबंद रहेंगे वेस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकानना घर के बातावरन को और भी खुस नुमा बनाएगा परिवार के साथ मनोरंजन वेस्ट सौपिंग में आज समय वैतीत होगा इस से घर में खुसी का माहौल और अधिक रहेगा साथ साथ एविवाईतों के लिए भी आज कोई अच्छा रिस्टा आ सकता है जिस से उनका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों पिछले कुछ दिनों से जिन बिजिनिस पार्टियों से अच्छी बात चीत चली आ रही है आज उनके बहतर परिणाम सामने आने वाले है बहत्वपोर्ण उपलब्दियां आज आपको प्राप्ट होंगी नोकली पेशा व्यक्तियों का कोई टार्गेट पूरा होने से आज सुकून रहेगा वैवसाईक इस्थल पर आज आपका रुत्वा बना हुआ रहेगा कर्मचारियों का अपने कारेक के प्रती पूरी तरह से समणपन भाव रहेगा जिसके वज़े से काम समय पर आज आपको पूरे प्रतीत होते हुए नजर आएंगे साथे साथ प्रापर्टी के वैवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होने की संभाव ना है साथी पबलिक डीलिंग में आज आपको मुनाफा होगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को कोई ओफिस्यल यात्रा आज करनी पड़ सकती है मीडिया तथा मार्केटिंग संबंदित व्यवसाय से जुड़े लोग आज बहतरी इन उपलब्दियां प्राप्त कर सकते हैं इसलिए अपने संपर्क सूत्रों के साथ जादा से जादा समय व्यतित करें दोस्तो आज आज आपको कारेचित्र में मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम हासिल होंगे जिसकी बज़े से आपका मन भहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी समय ठकान और कमजोरी महसूस हो सकती है इसके लिए आप अपने खानपान पर विसेश रूप से ध्यान दें साथ साथ आज आप आरवेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद तामे के लोटे में जल लें उसमें आप थोड़े अक्षत कुम-कुम गुड और फूल डाल कर भगवान शुरदेव को अर्द दें और सा अपनी मनों काम नहीं मांगें जै दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान शुरदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कर रहें भगवान शुरदेव के आशिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै शुरदेव अवस्च लिखें और वीडि